नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों, बाजार में पिछले कुछ दिनों में जो हुआ है ना, उसने सबसे बड़ा नुकसान स्विंग ट्रेडर्स को पहुंचाया है और उसी नुकसान की भरपाई करने के लिए स्विंग ट्रेडर्स कुछ बड़े रिस्क लेंगे। मैं उसी से आपको बचाने आया हूं। आप में से बहुत सारे लोग SWING TRADING करते होंगे और इसीलिए मैं आपको यहां पर अलर्ट वार्निंग देने आया हूं। अलर्ट वार्निंग का मतलब ये नहीं होता है कि आपको मैं ये बोल रहा हूं कि आप ये काम नहीं कर सकते। वहां पर मैं आपको एक्स्ट्रा मतलब सेंसिबल तरीके से ट्रेड करने की बात बोलूँगा, बस इसके अलावा और कुछ भी नहीं। तो थोड़ा सा समझदारी दिखाइएगा। पहले मैं आपको समझाना चाहता हूँ मैं किस बेस पे आपसे ये मुद्दा उठा करके बात कर रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा। बाज़ार यहाँ पर ऑलमोस्ट डेढ़ सौ पॉइंट गिरी, यहाँ पर दो सौ पॉइंट ऊपर गई, यहाँ पर दो सौ पॉइंट, पौने दो सौ पॉइंट गिरी, यहाँ पर दो सौ पॉइंट ऊपर गई, ढाई सौ पॉइंट ऊपर गई, यहाँ पर भी दो सौ पॉइंट गिरी, यहाँ पर दो सौ बीस पॉइंट ऊपर गई। आप देख रहे हैं बाजार पिछले सात आठ दस दिनों में कहीं गई ही नहीं। ये जो गैप डाउन हुआ उसके बाद बाजार एक रेंज में फंस करके रह गई। ग्लोबल मार्केट को अगर आप जाकर के देखोगे, नैस्डैक अभी पिछले दिन चार परसेंट क्रैश किया है। अमेजॉन जैसा स्टॉक ऑलमोस्ट पंद्रह परसेंट क्रैश किया है। अमेजॉन पता है ना आपको, अमेजॉन कितना बड़ा ब्रांड है आपको पता है, कितना बड़ा स्टॉक है आपको पता है, और वो स्टॉक पंद्रह परसेंट क्रैश किया है। समझ रहे हैं, मतलब ग्लोबल मार्केट से हमारे लिए कुछ भी अच्छा है नहीं संकेत। उसके बावजूद भी अगर हम यहाँ पर स्टेबल हैं तो कल मैंने इसकी बात की थी कि रिटेल इन्वेस्टर्स की ताकत बहुत बड़ी है। एफ आई आई की सेलिंग जो है ना वो इतनी खतरनाक लेवल पे है कि वो बाज़ार को बहुत नीचे ढकेलने का दमखम रखती है। लेकिन जो अलग से हमने एक ताकत बनाई है इस बाज़ार में, उस ताकत की बदौलत हम यहाँ पर खड़े रह पाए हैं। ये तो अच्छी बात हो गई इन्वेस्टर्स के लिए, लेकिन स्विंग ट्रेडर्स को परेशानी क्या झेलनी पड़ी है कि आप एक ट्रेड लेते हो, स्टॉप LOSS लगाते हो, स्टॉप LOSS हिट होता है, फिर से ऊपर चला जाता है स्टॉक, स्टॉप LOSS हिट करता है, ऊपर जाता है, फिर से स्टॉप LOSS हिट करता है, यानी कि आपको मिला कुछ नहीं, ब्रोकरेज आपने अपनी जेब से दी। ये तकलीफ हर जगह पर है। स्टॉक स्पेसिफिक अगर आप जाकर के देखोगे, जहां पर रिजल्ट आया, एक्सिस बैंक हो गया, इसने तो काफ़ी लोगों को नुकसान दिया है। उसके अलावा टीवी एटीन पे बहुत सारी क्वेरीज आई मेरे पास, क्योंकि दो दिन में स्टॉक एक दिन अठारह परसेंट गिरा, एक दिन चौदह परसेंट गिरा, और फिर ये जो तीस बत्तीस परसेंट की गिरावट है ना, ये कमर तोड़ देती है। उसके बाद क्वेरीज आना बिल्कुल लाजमी है। यहाँ से जो आपको नुकसान हुआ ना, उसकी भरपाई आप अलग तरीके से ही करना, प्लीज़ मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे। ये मत सोचना कि मुझे एक दिन में बीस परसेंट का नुकसान हो गया तो मैं उसको एक ही दिन में बीस परसेंट वाले स्टॉक में ही डाल करके रिकवर कर लेता हूँ। गलती हो गई है, एक्सेप्ट कीजिए और आगे चल के सीखिए, सीख करके आगे बढ़िए और वहीं से आप उसको रिकवर कर पाओगे। कोई भी स्टॉक हो, निफ्टी आईटी इंडेक्स आपको पूरी कहानी बता रहा है। निफ्टी आईटी इंडेक्स में टीसीएस भी है। उसके अलावा आप देख सकते हो इंडेक्स का क्या बुरा हाल हुआ पड़ा है। इसका मतलब क्या है, स्टॉक्स में और ज़्यादा पेन है। उस पेन से आपको खुद कैसे बचना है ये मैं आपको समझाने आया हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो आपने देखा होगा पिछले दस दिनों में मैंने आपको कोई भी SWING TRADING स्टॉक वाली वीडियो नहीं दी। तो क्या इसका अंदेशा हमें पहले लग सकता था? जी हाँ, जैसे इंडिया विक्स बढ़ा था ना भयानक तरीके से, मुझे वहाँ पर एक इंडिकेशन, सिर्फ इंडिकेशन मिला था। मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मैं इस बार सही हो गया, इसका ये मतलब नहीं कि मैं आगे भी जब आपको SWING TRADING स्टॉक्स नहीं दूंगा तो वहाँ पर बाजार ऐसे ही परफॉर्मेंस करेगी, यानी कि SWING TRADING करने वाले लोगों को भयंकर वाला झटका मारेगी, उनका स्टॉप LOSS खाएगी सिर्फ। और स्टॉप LOSS क्यों हिट हो जाता है ये भी आपको समझा देता हूँ। आप लेट से कि पाँच रुपये का टारगेट लगाते हो, दो रुपये का स्टॉप LOSS लगाते हो, तो जब बाजार ऐसे ऐसे चलेगी ना तो पहले दो रुपये का स्टॉप LOSS आ जाता है, टारगेट तो आता नहीं, और यहीं पर हम आप सब हार जाते हैं। ज़रूरी नहीं पहले वो स्टॉप LOSS की तरफ जाए, वो हो सकता है टारगेट की तरफ जाए और तीन रुपये चार रुपये हमको दिखाए भी, हमारे पोर्टफोलियो में आ गए, लेकिन फिर वहाँ से गिर करके हमारा स्टॉप LOSS हिट कर देती है और यहीं पर हमको होती है तकलीफ। मैंने आपको स्टॉक्स नहीं दिए और उसके पीछे जो कारण था वो भी मैंने आपको समझाया। अब देखिए बाजार ने जो परफॉर्मेंस करके दिखाई ग्लोबल मार्केट से, वो बिल्कुल कनेक्टेड थी परफॉर्मेंस। जिस तरीके से एफ I I ने यहाँ पर रिएक्शन दिखाया है वो भी वहाँ पर पूरा फैक्टर प्ले कर रहा था अपना। अब यहाँ पर आपको खुद को कैसे बचाना है उसको मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए आपको अपने प्रोसेस पे ट्रस्ट करना है। अगर आप ऐसे समय में आकर के चेंज करने लगे ना प्रोसेस में कि यार मैंने ये सब काम किया और यहाँ पर मुझे हो गया नुकसान और यही समय है अब मैं कोई जादुई तरीका ढूंढता हूं और यहीं पर आप हार जाओगे। मतलब मैं आपको क्या कह रहा हूं, जो आप करते आए हो ना उस प्रोसेस पे आपको ट्रस्ट करना है। अगर अभी भी आपको वो ट्रस्ट बिल्डअप नहीं हो पा रहा है तो बैक टेस्टिंग जरूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों से जब बात हुई एक ही बात सामने आई, एक ही बात सामने आई कि इस समय में यार कोई भी हो, मैं भी अगर अभी शुरुआत कर रहा होता, छः महीने हुए होते, साल भर हुए होते और मेरे साथ ऐसा हो जाता कि लगातार दस दिन पंद्रह दिन मुझे बाज़ार ऐसे झटके दे रही है, तो मैं भी एक बार सोचता यार मेरे प्रोसेस में तो कमज़ोरी नहीं आ गई। लेकिन अगर आप जाकर के बाज़ार में देखो, अलग-अलग तरीके से आप समझने की कोशिश करो कि ऐसी जब बाज़ार चलेगी वहाँ पर हम आपका टारगेट हिट नहीं होगा, बाज़ार एक डायरेक्शन हमको नहीं दिखा रही है और बिना डायरेक्शन के आप क्या स्विंग ट्रेड करोगे, नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। तो बाज़ार अभी आपको टारगेट देने के मूड में नहीं है, इतना समझ लो। SWING TRADING वालों के लिए मैं ये बात कर रहा हूँ, इंट्राडे ट्रेडर्स को अपने हिसाब से ये वाली दिक्कत झेलनी पड़ती है, उनकी बात भी लगभग लगभग यही बन करके आएगी अगर उनके साथ भी यही हो रहा है, क्योंकि इंट्राडे में भी बाज़ार जिस तरीके से मोमेंटम दिखाती है, आखिरी आधे घंटे आखिरी पंद्रह मिनट में खासकर जो पिछले ट्रेडिंग सेशन में हुआ है, वो सोच लीजिए किस इंट्राडे ट्रेडर को पैसा बनाने देगी, किसी को भी नहीं। स्टॉप LOSS खाएगी, इधर साइड स्टॉप LOSS खाएगी। अब मैं सिर्फ आपसे इतनी बात बोलने आया हूं कि जिस प्रोसेस पे आप ट्रेड करते हो, जिस तरीके से आप ट्रेड करते हो, उस पे आपको विश्वास करना है, बैक टेस्टिंग आपको करनी है। ऐसे मौके आते हैं, इसलिए मैं आपको बोलता हूं आपको सिर्फ उन दो दिनों पे फोकस करना है जो आपको प्रॉफिट ला करके दें। बाकी बीस दिनों को आपको कॉस्ट पे ही रखना है, बाकी बीस दिन आप कॉस्ट पे रहिए, उन दो दिनों के प्रॉफिट पे आपको फोकस करना है, दैट्स इट. अब चलिए मैं आपको एक नटसेल में समझा देता हूँ इस वीडियो का क्रक्स क्या था, बहुत ध्यान से सुनिएगा। अगर आपके पास कोई एक प्रोसेस है जिस पे आप ट्रेड करते आए हो तो करते रहिए। ये जो तकलीफ़ हुई है ये आपके साथ ही नहीं हुई है, इस चीज़ को बहुत ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ये जो तकलीफ़ है ये बहुत सारे ट्रेडर्स को झेलनी पड़ी है, बहुत सारे इंट्राडे ट्रेडर्स को, खासकर स्विंग ट्रेडर्स को तो बहुत ज़्यादा ये तकलीफ़ झेलनी पड़ी है कि ओवरनाइट पोजीशन होल्ड करने पर उनको काफ़ी तकलीफ़ हुई है। हमने पूरी कोशिश की आपको बचाने की, इसलिए मैंने आपको SWING TRADING स्टॉक्स नहीं दिए। इस हफ्ते भी पूरी कोशिश यही है कि मैं आपको स्टॉक्स प्रोवाइड करूं, क्योंकि मुझे आगे एक डायरेक्शन बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इस बार जो स्विंग ट्रेड हो सकता है वो नेगेटिव वाला हो सकता है, तो आप उसके लिए अलर्ट रहिएगा। नेगेटिव स्विंग ट्रेड बहुत कम संख्या में लोग करते हैं, लेकिन मैं आपको स्टॉक्स बताऊंगा और वहां पर लेवल्स भी दूंगा। लेवल्स की मदद से आप काफ़ी मज़ेदार ट्रेड पकड़ सकते हो।
अगर इन केस मुझे कोई संदेह रहता है तो मैं आपको स्टॉक्स ही नहीं प्रोवाइड करूँगा। और फिर वही पॉइंट याद आता है, वो बात याद आती है कि जब आप कोई ट्रेड नहीं करते हो ना, तब भी समझ लेना कि आपको नुकसान नहीं हो रहा, आपने एक अच्छा ट्रेड ही किया। कुल मिलाकर के बात सिर्फ इतनी ही है कि मार्केट अभी हमारा और आपका ले रही है टेस्ट, और ऐसे टेस्ट में जो पास होकर के बाहर निकलेगा उसको बाजार एक रिवॉर्डिंग सेशन ला करके देगी। वो सेशन कई दिनों का हो सकता है और उन सेशंस में आपका बड़ा वाला पैसा बनेगा, जैसा कि पीछे आपने देखा है SWING TRADING स्टॉक्स में बना है। अभी इतना ही। आई होप आप इस वीडियो को पॉजिटिव वे में लेकर के चीज़ों को समझ करके आगे सीख करके जाओगे, जिससे कि आप बड़ा पैसा बना पाओ। जो लोग नए आए हैं वो मेरे बड़े पैसे से ज़्यादा घबराए नहीं, घबराए नहीं, क्योंकि मेरा बड़ा पैसा उस तरीके वाला है कि हम कम कमाते हैं, गम नहीं कमाते हैं। अभी इतना ही, जल्दी मिलेंगे। नमस्कार।